नमस्कार मित्रों मैं हूँ असुक बर्मा आप देख रहें टीवी 20 नूज अब रुख करते हैं आज की खास ख़बरों की तरफ इस ख़बर के प्रवांचल मसेनरी अजिन्सीज बर्मा टावर नरवली तनिस्क सोरूम की नीचे आजमगड प्रोप्राइटर है असुक बर्मा और मुबाइल नंबर है 9415-207728 ख़बर आजमगड से है जहां रानी की सुराय में समाजवादी पार्टी के पीडिये पंचायत ने सभा पिछड़ा प्रकोष्ट के प्रदेश अध्यक्ष राजपाल कर्श्यप ने वीजेपी सरकार पर जम करने साना सादा और कहा कि पीडिये ही एंडिये को हरा सकता है वहीं डाक्टर राजपाल कर्श्यप ने वीजेपी सरकार पर हर मोर्जे पर फेल होने का आरूप लगाया और कहा कि पिछड़े दलितों अल्पसंकिकों आधिवाशियों का अधिकार छीना जा रहा है यवां को नक्री नहीं द लाने का काम किया गया था वह भी एपी सरकार नहीं बंद कर दिया है अपने एक लड़के को विधायक बनाया एक लड़के को सांसत बनाना चाह रहे हैं सुनाते हैं कि डाक्टर राजपाल निशाद ने और क्या कुछ कहा समाजबादी पार्टी के राष्टी अद्धेक्ष मानी स्री अखलेश यादाव जी के निर्देश पे और आवाहन पे पूरे प्रदेश में पीडिये पंचायतों का आयोजन समाजबादी पार्टी पिछड़ा वर्ग प्रकोष्ट कर रहा है और अभी प्रतापगड में कि और आज आजमगड में है अब यह पीडिये पंचायत अभी आजमगड में हो रही है उसके बाद में यह प्रतेग विधानसवा बलाक और भूतों तक पीडिये पंचायत होगी पीडिये ही एंडिये को उखाड फेकने का काम करेगा और बीजेपी की 17 वरस की सरकार ने 10 वरस का केंद का कारकाल और 7 वरस का उत्तर प्रदेश का कारकाल यह अपनी नाकाम रहे हर मोर्चे पे नाकाम रहे उन्होंने न जाती जन्गरना कराई न दो करोड नवकरी का वादा किया था न नवकरिया दी किसान की आयदुगनी करने का वादा किया था वो भी नहीं किया आरक्षण खतम कर रहे हैं निजी करर करके प्रत्य वरस दो करोड इन्होंने बिरुजगार करने का काम किया है हम लोग गाउगाउ जाएंगे और जनता को बताएंगे महगाई चरम सीमा पे है बिरुजगारी चरम सीमा पे है कानून विवस्ता ध्वस्त है बहन बेटिया सुरच्चित नहीं बीजेपी कर अपनी सारी नाकामी छुपाने के लिए भगवान राम का सारा ले रहे और भगवान राम भी अब इनको बख्षने वाले नहीं है क्योंकि इनों ने भगवान राम की भी जमीनों के खरीद फर्वक्त में घोटाला किया चंदे में घोटाला किया और हम दलीत पिछड़े आदिवासी बनवासी और अलपशेंखकों को अपमानित कर रही है बीजेपी लगातार और उनके हक अधिकाज छीन रही है उनने 70,000 सिच्छक बैठे हैं पायक लाग भरा नहीं जा रहा है आरक्षर पूरा किया नहीं जा रहा है और आप तो लेटरर भरती केंज सरकार ने चालू कर दी और उसमें कोई पिछड़े अउदलीत के लोग नहीं है कितने हमारी सरकार को बदनाम करते थे कहते थे कि यादवों के कलक्टर सब यादों कलक्टर है जबकि वो यादों नहीं सारे कलक्टर थे लेकिन बीजेपी ने हमको बदनाम किया हम ढूंते भूम रहे हैं निशाद का बेटा कहां कलक्टर है कहां चौरसिया का बेटा कलक्टर है कहां राजबार का बेटा कलक्टर है कहां भुर्जी का बेटा कलक्टर है कहां निशाद का पेटा कलक्टर है हमें तो कहीं नहीं दिखाई पड़ रहा हमें तो इतने जिलों में घूम के आया हूं कहीं नहीं मिला है बीजेपी पिछड़े दलीत आदिवासी अलफ्षेंखों को अपमानित कर रही है और ठेके पर बैठाल के लोगों को पिछड़े कुछ चंद गुलाम प्रमत्ति के नेताओं को अपने दल में सामिल करके और और